तो दोस्तों मैंने कल आपको 50 तक करवा दिया था, ठीक है। तो आज हम लोग शुरू करेंगे इक्यावन से और बहुत ही अच्छा तरीका से हम लोग इसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग बने रहिएगा और आप ही लोग के रिक्वेस्ट के वजह से ये सब काम करना पड़ रहा है, ठीक है। तो चलिए हम लोग फिर अपना शुरू करते हैं, ठीक है। कल मैंने 50 तक करवा दिया था, आज मैं 100 तक करवाऊंगा, ठीक है। ये GSK का जो आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा ना, Merchant Navy में जो जनरल शिपिंग नॉलेज होता है उसका पार्ट टू है, यानी मैंने 50 तक क्वेश्चन करवा दिया। अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर पिछली वीडियो देखो, उसमें एक से पचास तक। इसी तरह मैं डेली पचास पचास क्वेश्चन, एम ई के ख़त्म, GSK ख़त्म हो जाएगा तो फिर एम ई के करवाऊंगा, फिर उसी तरह एम ई के का ओरल ख़त्म हो जाएगा तो फिर GSK का ओरल, मैंने इसी तरह मैं करवाता रहूँगा, ठीक है। तो आप लोग बने रहिए। और दोस्तों मेरा जो दूसरा चैनल है उसका नाम है Ansari Gs Academy, ठीक है, Ansari Gs Academy. तो उसको भी जाकर आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर भी आपको अच्छा अच्छा नॉलेज मिलता रहेगा। तो चलिए 51 पर बात करते हैं। Oily stains on deck are remove with, बोल रहा है कि जो ऑयल है, जो ऑयल वाला स्ट्रेंथ वहाँ पर आ जाता है डेक पर, जो ऑयल का कोई भी चीज़ आ जाता है तो उसको कैसे रिमूव किया जाता है, तो डी ग्रीसर, यानी उस पर ग्रीस लगा देते हैं और ग्रीस लगाकर उसे डी ग्रीसर करते हैं तो उससे क्या हो जाता है, ऑयल रिमूव हो जाता है। नंबर 52, if the, ये होता है सीव, ठीक है, sieve is the crack the sieve has to be. अगर मान लीजिए ये जो ब्लॉक होता है ना, तो ब्लॉक में जो अंदर का पोर्शन होता है ना, व्हील हो गया, और इसके वाला जो पोर्शन होता है ना उसको सीव बोलते हैं। तो अगर वो क्रैक कर जाता है, यानी उसमें दरारें आ जाती हैं, तो उसको क्या करना चाहिए, तो उसको बनाना नहीं चाहिए, उसको डायरेक्ट रिन्यू, उसको चेंज ही कर देते हैं हम लोग, ठीक है। अब, अब दोस्तों आ जाते हैं आगे की तरफ। तो number 52, after chipping rust from a steel surface should be wire brushed clean and painted with. बोल रहा है, देखिए दोस्तों ध्यान से इसको आप समझिए, बोल रहा है कि आफ्टर चिपिंग, जब हम चिपिंग हैमर से, मान लीजिए जहाज स्टील की बनी होती है तो उस पर रस्ट लग जाता है, तो चिपिंग हैमर से मारकर उसका रस्ट हम छुड़ाते हैं और छुड़ाने के बाद जो सरफेस एरिया होता है उसको वॉश कर देते हैं और उसको धोने के बाद, क्लीन करने के बाद हम लोग को इमीडिएटली कौन सा पेंट करना चाहिए, तो हमेशा सबसे पहले फिनिश कोटिंग माने आखिरी होता है, वेरिस पता नहीं है, एंटी फॉलिंग नीचे किया जाता है, तो प्राइमर सबसे पहले हम लोग घर में भी पेंट करते हैं तो प्राइमर मारते हैं, तो प्राइमर मार देते हैं और पहले प्राइमर मारते हैं उसके बाद ही पेंट मारते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा primer. Number 54, the vessel position is plotted on the chart is latitude and longitude. देखिए कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि यहाँ पर एक जहाज है, तो इसका पोजीशन हम कैसे लगाएंगे कि यहाँ पर एक जहाज है, तो एक लाइन यहाँ से खींचेंगे, एक लाइन यहाँ से खींचेंगे, और ये जो पोजीशन बताएगा उसी को क्या बोलते हैं, तो लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड। यानी समझिए किसी भी आदमी का, जहाज ही का नहीं, किसी भी आदमी का अगर एग्जैक्ट पोजीशन बताना हो तो उसको कैसे बताएंगे, तो लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड के द्वारा बनाते हैं। ये नेविगेशन का चैप्टर है। बहुत लड़के बोल रहे हैं कि भाई नेविगेशन भी करा दो, भाई कराऊंगा, आप लोग धीरज रखिए। Number 55, when the ringing, ringing का मतलब होता है बनाना, ठीक है। When the ringing the bosun chair, जब बोसन चेयर को हम बनाते हैं, गेंट लाइन, गेंट लाइन का अर्थ होता है पूंछ, is secure with the chair double seat band. कहने का मतलब है कि जब हम लोग बोसन चेयर बनाएंगे, आप लोगों को प्रैक्टिकल करवाया जाएगा, बोसन चेयर बनाना सिखाएगा, ठीक है, कि बोसन चेयर में डबल राउंड सीट कैसे मारते हैं। तो जब बोसन चेयर आपको बनाया जाएगा ना, तो उसमें कौन सा बैंड मारते हैं, तो डबल सीट बैंड मारते हैं, ठीक है, डबल सीट बैंड मारते हैं, याद रखिएगा, बोसन चेयर में double seat band. Number five six, a shackle is mouse to be, बोल रहा है कि सेकल को माउस, माउस का मतलब समझते हैं, मान लीजिए कि एक शेकल हो गया, ठीक है, एक शेकल हो गया, शेकल में अगर कोई चीज़ हम लगा दिए, ठीक है, और ये जो हुक हुआ, हुक को इसी तरह छोड़ देंगे तो हो सकता है हुक टूट के इसमें से सामान नीचे क्या हो जाए, गिर जाए। तो जो एक शेकल होता है, तो शेकल में इस, ये जो पॉइंट दिखाई दे रहा है ना, इस पॉइंट को इस तरह इस तरह इस तरह रसरी से यानी रोप से इसको पूरा बहान देते हैं, तो बहान देते हैं तो ये हिलेगा डोलेगा नहीं, यानी समझ रहे हैं आप। तो उसी को क्या बोलते हैं, तो prevent the pin from slipping. यानी अगर हम शैकल में क्या करेंगे, तो अगर माउस कर देंगे यानी उसको रसरी से या तार से बहान देंगे तो वो पिन उसमें से, मान लीजिए कि ये, ये शैकल हो गया, ठीक है, और इसमें एक पिन लगा हुआ है, पिन को इसी तरह छोड़ देंगे तो ये पिनवा इस तरह बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या करते हैं, एक रसरी से इसको बहान देते हैं कि पिन को बाहर नहीं आने देना चाहिए। तो क्या करता है, prevent the pin from slipping. जैसे मान लीजिए कि आपको ये समझ में नहीं आता तो हम आपको पंखा का एग्जाम्पल समझाते हैं। अगर आप लोग पंखा खरीद के लाए होंगे तो याद रखिएगा, पंखा यहाँ पर आप लोग यहाँ पर फिट करते हैं ना, तो फिट करने के बाद इसमें नट बोल्ट लगाते हैं ना, तो देखिएगा नट बोल्ट में ना एगो छेद रहता है और छेदवा में एगो पिन लगाते हैं और पिन लगाकर इस तरह दोनों तरफ से फैला देते हैं। इसका मतलब हुआ कि नट बोल्ट टूट भी जाएगा ना, नट बोल्ट यहाँ पर जो नटवा है, नटवा रिमूव भी हो जाएगा ना, लेकिन ये पिनवा इसको रिमूव नहीं होने देगा। तो ये पिनवे को ही कहा जाता है माउजिंग करना, यानी पिन को माउज करना। तो इसको ये क्या करता है, तो स्लिप होने से बचाता है, ठीक है दोस्तों। तो जो समझ में नहीं आएगा डेफिनेटली आप कमेंट कीजिएगा, ठीक है, आलतू फालतू नहीं, एकदम आपको कमेंट करना है। ये मैंने फर्स्ट ही क्वेश्चन बताया था, ये कौन सा हिच है बाबू, तो ये काउ हिच है, ठीक है। देखिए बैल की तरह दिखाई दे रहा है, ये काउ हिच है, ठीक है। Number 58, the intercode flag which be hoisted when the pilot on the board. मैंने आपको बताया था कि अगर पायलट ऑन बोर्ड हो जाए तो होटल फ्लैग होता है, यानी एच फ्लैग, ठीक है। और आई रिक्वायर्ड ए पायलट तो जी flag. Number 59, whipping is carry out. Whipping हम लोग क्यों करते हैं, मान लीजिए कि एक रसरी हो गया, ठीक है, रसरी हो गया यानी रोप, रोप को अगर यहाँ से काट देते हैं, रोप को काट के यहाँ पर छोड़ देंगे तो देखिएगा ना कि रोप को काट के छोड़ देंगे ना तो कुछ समय के लिए साला ये जो रोपवा है ना, देखिएगा ध्यान से, जब ये रोप है ध्यान से आप समझिए, ये मान लीजिए कि एक रोप हो गया, रोप को बीचवा में से काट दिया और काट के ये मान लीजिए छोड़ देना, तो देखिए रोपा ही उभरने लगता है धीरे धीरे, ये रसरिया क्या होता है, उभरने लगता है। तो इसको उभरने से बचाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो इसको या तो जला देते हैं, मुँह पर हम लोग पहले जलाते थे ना, तो या तो हम उसको जला देंगे या उसको क्या करेंगे ना कि छोटा धागा से उसके चारों तरफ मुँहवा को क्या करेंगे, बांध देंगे। तो ये मुँहवा को बांधने को ही क्या कहा जाता है, वीपिंग कहा जाता है। तो आप समझ गए हैं कि वीपिंग काहे के लिए किया जाता है, ताकि रसरिया उभरे ना, उभरे ना। तो इसका ऑप्शन होगा इंग्लिश में to prevent the end, end माने क्या होता है, मुहावा, एंड माने क्या मुहावा, ऑफ रोप यानी रोप के मुंह, फ्रॉम ऑनलाइन, ऑनलाइन का होता है खुलने से बचाना, लेइंग मतलब होता है खुलना और ऑनलाइन मतलब होता है खुलने से बचाना, यानी रसरी के मुहवा खोलने से बचाई, ठीक बा। अब देखिए नंबर सिक्स दोस्तों, ये देखिए नंबर सिक्स क्या है दोस्तों, अब आप ही बताइए नंबर सिक्स जो क्या है वो क्या है, ये व्हील है यानी शिव है, ठीक है। तो ये आपका हो गया सिक्स। नंबर सिक्सटी वन की बात कर लें, the latitude of north pole is, latitude north pole का नब्बे डिग्री होता है, इस तरह मारेंगे तो आई नब्बे डिग्री हो गया, ठीक है। तो लेटीट्यूड नॉर्थ पोल का कितना डिग्री होता है बाबू, नब्बे डिग्री। अब देखिए ये कौन सा फ्लैग है बाबू, ये अल्फा फ्लैग है यानी ये फ्लैग है। तो मैंने पहले बताया था I have a diver down keep well clear at slow speed, इसका मीनिंग होगा, ठीक है। नंबर दोस्तों six three, the split pin on the shackle, shackle में जो स्प्लिट पिन लगाया जाता है वही स्प्लिट पिन यानी पंख वाला एग्जांपल समझ लीजिए, prevent the pin from unlocking, वो क्या करता है, स्पिल, इस, जो स्प्लिट पिन लगा देंगे ना तो उसको क्या कर देगा, अनलॉक कर देगा, यानी वो अनलॉक हो गया है बाबू, अब खुलने वाला नहीं है। अब नंबर वन पिक्चर में देखिए क्या बता रहा है, देखिए नंबर वन पिक्चर ये आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या है आपका नंबर वन पिक्चर, ये आपका शैकल है, शैकल, ठीक है। और ये देखिए उसी दिन हम आपको बताए थे कि ये कुत्ता की तरह इसका मुंह है, ठीक है। तो ये कुत्ता वाला ब्रश होगा या एंगल बनाया है तो एंगल ब्रश होगा, यानी कुत्ता नियर मुंह है तो डॉग ब्रश, या डॉग ब्रश का दूसरा नाम है एंगल ब्रश, तो इसको डॉग ब्रश भी बोल सकते हैं, एंगल ब्रश भी बोल सकते हैं। तो जो ऑप्शन होगा बाबू वही मारेंगे। तो दे-, देखिए इसलिए आपका दिमाग भुलवा दिया ना, पहले, पहले ऑप्शन में क्या दिया था डॉगलेस ब्रश, अब दे दिया एंगल ब्रश, तो कन्फ्यूजन मत होइएगा बाबू, ठीक है। ये एंगल ब्रश है और डॉगलेस ब्रश भी है। ये बाबू तो मैं कितनी दफ़ा एमसीक्यू में डालता रहता हूँ, one nautical mile equal to one eight five two metre. एगो हम लोगों के क्लास में था, उसका नाम था तीन तेरह, तो उसे सर्वेयर पूछा था कि वन नॉटिकल माइल बराबर कितना किलोमीटर होता है, तो वही बोला था सर अठारह सौ बावन किलोमीटर। अरे बबुआ ये अठारह सौ बावन किलोमीटर नहीं है, मीटर है। तो किलोमीटर में पूछेगा तो वन पॉइंट एट फाइव टू याद रखिएगा, किलोमीटर में पूछेगा तो वन पॉइंट एट फाइव टू और मीटर में पूछेगा तो one eight five two metre, ठीक है बाबू, याद रखिएगा सब।
नंबर फाइव बता रहा है, देखिए बाबू नंबर फाइव, नंबर फाइव क्या है, ये देखिए, ये, ये, ये जो बाबू है ना, ये स्टैंडिंग ब्लॉक है और ये आपका हॉलिंग पार्ट है, यानी जो खींचने वाला होता है उसको क्या बोलते हैं, हॉलिंग पार्ट बोलते हैं। तो नंबर छः का ऑप्शन हो जाएगा हॉलिंग पार्ट। अब बाबू हमारे पास ब्लॉक वगैरह रहता तब ना हम आपको करके दिखाते हैं। अपॉक्सी पेंट कल ही बताया था कि अपॉक्सी पेंट कहाँ रिएक्शन बिटवीन होता है, तो बाइंडर एंड हार्डनर, याद रखिएगा जहाँ अपॉक्सी का नाम आ गया अपॉक्सी पेंट, समझ लीजिएगा कि बाइंडर एंड हार्डनर है, ठीक है। और ये तो कल हम आपको उसी दिन पढ़ाए थे, ठीक है। Wire rope should be condemned if more than, मैंने बताया था कि एट डायमीटर एट होना चाहिए और परसेंट दस होना चाहिए, ठीक है। तो याद रखिएगा ten percent of the wire are be broken in length of eight diameter. Diameter याद रखिएगा आठ मीटर डायमीटर होना चाहिए और कितना होना चाहिए, तो टेन परसेंट ऑफ लेंथ का अगर रोप हो जाए, खराब हो जाए तो उसको बदल ही देना उचित होता है, ठीक है। अब आ जाते हैं बाबू नंबर सेवन जीरो पर। The match of the starboard side of channel. Starboard side माने चैनल में समझते हैं, पोर्ट साइड माने होता है लेफ्ट साइड। हम लोग यहाँ पर जमीन में रहते हैं तो बोलते हैं कि रे दाहिने से चल, रे बाएं से चल, रे लेफ्ट साइड चल, रे राइट साइड चल। लेकिन जहाज में ऐसे नहीं होता है। जहाज में राइट साइड को दाहिने को बोलते हैं स्टारबोर्ड साइड और लेफ्ट साइड यानी बामा को बोलते हैं पोर्ट साइड, ठीक है। तो ये क्या बोला है, starboard side. Starboard side में क्या होता है, तो ग्रीन बॉय होता है, याद रखिएगा, ठीक है। इक्वेटर सबको पता है कि इक्वेटर का मान कितना होता है, जीरो डिग्री होता है। आप सिक्स क्लास में ही ज्योग्राफी में पढ़े हैं कि इक्वेटर का मान कितना होता है, जीरो डिग्री होता है, ठीक है। अब आ जाते हैं सेवन टू पर। A single sieve block is use for act as a lead block. अगर कोई भी ब्लॉक अगर सिंगल होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लीड ब्लॉक भी बोलते हैं या हिंज ब्लॉक भी बोलते हैं। Number seventy three, the intercode flag which be hoisted by the vessel is required free प्रतीक। मैंने बोला था ना, my vessel is healthy and I request for free प्रतीक। ये देखिए खाली फ्री प्रतीक बोल दिया, बहुत दिमाग लगा के क्वेश्चन पूछा है कि लड़का सब हेराएगा, लेकिन ये लड़का सब हेराने वाला थोड़ी है, लड़का कभी नहीं हेराएगा भाई। ये लड़का सब बिहार का है और बिहार का लड़का दिमाग लगाता है, ठीक है। फ्री प्रतीक खाली ये याद रखिए, तो आप लोग दिमाग लगिए कि भाई फ्री प्रतीक किस में था, तो भाई फ्री प्रतीक क्यूबिक फ्लैग में था, तो हम लोग डायरेक्ट मार देंगे क्या, cube flag. Coastal chart are available in Mercator chart. Mercator chart को ही क्या बोलते हैं, कोस्टल चार्ट, ठीक है। नंबर आ जाते हैं seventy three, grease nipple are provide for the block for the lubricant. जो एक ग्रीस निपल होता है ना, मान लीजिए कि इस तरह, अच्छा हाँ सबसे बढ़िया देखो हम बताते हैं, सिलाई मशीन आपके घर में देखे होंगे, देखिएगा सिलाई मशीन में जगह जगह पर छेद होता है, काहे के लिए, तो भाई वो मैं तेल डाले के लिए। तो उसी तरह जो मशीन होता है ना, मशीन में भी जगह जगह छेद होता है, किस लिए भाई, तो उसमें ग्रीस डालने के लिए। तो उस छेदवा को बोलते हैं ग्रीस निपल, याद रखिएगा, ठीक है। तो किसके लिए भाई, तो लुब्रिकेशन के लिए, यानी लुब्रिकेशन ज़्यादा करेंगे तो उसमें फ्रिक्शन कम होगा और हम लोग का मशीन बहुत धड़धड़ा के स्मूथली चलेगा। Number seventy three, knot is a unit of speed equal to dash metre. देखो बाबू घुमा के वही ना पूछा है, एक यूनिट में कितना नॉटिकल माइल होता है भाई, एक नॉटिकल माइल में कितना यूनिट होता है, देखिए कितना दिमाग घुमा के पूछा है।
Knot is the unit of speed, याद रखिएगा यूनिट ऑफ स्पीड क्या होता है, तो नॉट होता है। तो वो कितना मीटर के बराबर होता है भाई, तो एक नॉट बराबर कितना होता है, तो 1852 मीटर। अब आ जाते हैं 77 पर। The size of manila rope is usually indicate by the, बोल रहा है कि मैनीला रोप जो होता है, मैनीला रोप को कैसे यूज़ करेंगे, तो भाई उसको डायमीटर मापेंगे तो मैनीला रोप हमको पता चल जाएगा, एकदम डायमीटर ही हम लोग मापते हैं और कुछ नहीं। 78, the following work is only done by the dry dock. कौन सा वर्क हम लोग ड्राई डॉक में करते हैं। अब लड़का पूछेगा कि भैया ड्राई डॉक क्या है, तो देखो बाबू मान लो कि तुम्हारा मोटरसाइकिल तुम लाया, ठीक है, मोटरसाइकिल खरीद के लाया, मोटरसाइकिल बबुआ तुम चलाया, ठीक है, चलाने के बाद ना बोलेगा रे रे अब मोटरसाइकिल का हम सर्विसिंग करवाएं, क्या करवाएं, सर्विसिंग। तो उसी तरह जहाज में भी भाई सर्विसिंग होला, ठीक बा। जहाज जब जहाज जैसे ही बन के निकलल, तो बन के जहाज निकल गई नू, तो 5 साल के अंदर दू बार, समझ लो, यानी 5 साल के अंदर ओकरा के दू बार का करवाए के बा, तो ओकरा के सर्विस करवाए के बा। और 5 साल में या तो तू 4 साल में सर्विस करवाओ तो फिर 1 साल में तेरा सर्विस करवाए के पड़ी, और या तो तू 3 साल में एक बार सर्विस कराओ तो दूसरा का सर्विस 2 साल में करवाए के पड़ी, यानी 5 साल में 2 बार जहाज के सर्विस करवाए के पड़ला। तो सर्विस जब बबुआ तुम से मोटरसाइकिल के सर्विस करवावे सन तो कहाँ लेके जाला सन, सर्विस सेंटर में ना। तो उसी तरह जब पनिया जहाज के सर्विस होला तो उ कहाँ जाले, तो ड्राई डॉक में जाले। ड्राई डॉक कहने का मतलब है कि वो जगह जहाँ पर पनिया जहाज के सर्विस होला, ठीक बा। अब बुझा गेल बबुआ तुनी सन के। तो 78 में आ जासन तो का होई, डेक चिपिंग एंड पेंटिंग, वो तो हमसे के जहाजे पर चिप, पानी में जहाज चलत रहेला, चिपिंग पेंटिंग होत रहेला। Cleaning cargo hold, cargo hold भी जहाज चलत रहेला, क्लीनिंग होत रहेला। Changing the crane wire, crane wire भाई जहाज चलत रहेला, हमू भाई वायर चेंज कर बानी ढुक ढुक के। Cleaning for chain locker and inspection of anchor chain. अब बताओ सन एंकर बबुआ, एंकर हतना भारी लटकल बा, उ समझ सन कि उ 100-200 हाथी के बराबर एगो एंकर होला, और चैन तो ओकरो से भारी भारी होला। उ जहाज पर एंकर चैन के कैसे खींच के हमसे के निकालम सन, तो ड्राई डॉक में जाकर एंकर चैन के हम लोग क्या करते हैं, एंड टू एंड चेंज करते हैं। यानी कहने का मतलब है जो समुंदर की तरफ होता है ओकरा के जहाज के तरफ कर देनी सन, जो जहाज के तरफ चैनवा होला ओकरा के समुंदर की तरफ कर देनी सन, ठीक बा। देख बाबू ये कौन हिच है, तो देख बाबू एक राउंड दो राउंड, तो ये कौन सा हिच है, round turn 2 half hitch, लेकिन नहीं दिला तो खाली राउंड टर्न मार रहा, सही बा। Number 80, strongest rope the small diameter is made by the nylon, nylon rope सबसे स्ट्रॉन्ग होला बाबू। Number 81, to rig a 3 fold purchase what block are use. देख दिमाग देख दिमाग देख, क्या बोलता, 3 fold purchase what block are use. ई नहीं के बोलत, बोला था कि 3 फोल्ड परचेस जब तू बनैब तो ओमे कोगो ब्लॉक यूज होई, तो देखो बाबू तीन गो बात ना होई, टू टू सी ब्लॉक, यानी दूगो ब्लॉक होके के चाहिए और ओमे दूगो दूगो इतना लगे के चाहिए, तब ही जाके थ्री फोल्ड परचेस बनी। ये कौन सा हिच है बाबू? तो देखो ध्यान से, ये बाबू कौन सा हिच है? तो ये बाबू है आपका क्लोव हिच। कौन सा हिच है बाबू? Clove hitch. Number 83, to make a temporary eye. अगर मान लो कि आई रसरी हो गई, रसरी के अगर हेतरिया बना देम तो ई का होला? आई होला। तो टेम्पोररी आई बनाएम सन तो हमसे बो लाइन मारे निसन, का मारे निसन? बो लाइन। और परमानेंट आई मारे नु तो आई स्प्लाइस बना देम। 84, greasing is carry out the equipment. अब अभी ने बताइनी है कि ग्रीस काहे खातिर लगानी सन बाबू, कि ग्रीस हमसे के लगानी सन कि ताकि हमसे गड़िया या साइकिल एकदम ला एकदम स्मूथ चले ना कोई सन यार इस साला कितना पानी के चलत चलत यारे, तो यानी ओमे तेल ज़्यादा डल दिले बानी तो ओकर फ्रिक्शन कम हो गइल बा, यानी घर्षण कम हो गइल बा। तो जब किसी का घर्षण कम होई तो बहुत तेज भागी, तो हमसे के कम करे खातिर यानी फ्रिक्शन कम करे खातिर हम लोग से हमसे का करी सन? ग्रीस यूज करेनी सन, तो reduce the friction. Number 85, to increase the life of steel wire rope in crane should be. अच्छा मान लो सन बाबू, अ, हम के एगो साइकिल खरीदनी सन या मोटरसाइकिल खरीदनी सन रेंजर वाला, जावना में का बा कि ओमे ब्रेक लागल बा और ब्रेक में से देखिए सन बाबू स्टील के टायर लागल बा, तो हम के का करेनी सन कि टाइम टू टाइम तारवा पर का करेनी सन मने तेल डाले नी सन। तो वही तरीके अगर टाइम टू टाइम अगर तेल ना डालेम सन तो उ साला का होई मुरझा जाई और मुरझा जाई तो उ खराब हो जाई। तो हमसे के बार बार तेल डाले नी सन, तो यहू में बार बार का करम सन ग्रीस डालेम सन तो हमसे के क्रेन के वायर बना एकदम ढेर देर तक चली। ठीक है बाबू, चलो अब आगे चलते हैं बाबू। 86, match the term course with the most suitable answer given the below. Parallel ruler, ये चलो ये कुछ दे दिया है, हटाओ। 87, match the 1 degree with the most suitable answer. 1 degree में कितना होता है तो 60 नॉटिकल माइल होता है, याद रखिएगा 1 डिग्री में 60 nautical mile. Grit blasting of the hull is done by the dry dock. Dry dock में ही बड़का बड़का काम होता है। अब चलिए बाबू बोला आइडेंटिफाई द नंबर 2। नंबर 2 कौन सा है बाबू बताना, ठीक है। तो देखो बाबू ये वाला था तो हैंगिंग था, हैंगिंग ब्लॉक था, और ये वाला रुका हुआ है तो स्टैंडिंग ब्लॉक है। तो नंबर 2 कौन सा बाबू है? Standing block. Number 90, match the term Jupiter with the most suitable answer. Jupiter भाई क्या है? तो सोलर सिस्टम। जुपिटर क्या है बाबू? तो जुपिटर एक ग्रह है, तो कौन सा सिस्टम है? सोलर सिस्टम है। Number 91, match the term of port hand buoy. तो पोर्ट हैंड बॉय यानी जो दाहिने तरफ बॉय होला वो रेड बॉय होला, और जो बाएं तरफ बॉय होला बाबू, सॉरी बाबू, जो port hand buoy, port hand buoy का मतलब होता है लेफ्ट साइड। लेफ्ट साइड में क्या होता है तो रेड होता है और राइट साइड में ग्रीन होता है। तो ये पोर्ट माने होता है लेफ्ट साइड, माने हम, हम पहले ही तरह के बता देनी है कि पोर्ट माने लेफ्ट होला, स्टार बोर्ड माने राइट होला। तो पोर्ट वाला रेड होला और राइट वाला ग्रीन होला।
Primer paint apply for the to prevent the oxidation. Oxidation का मतलब क्या होता है जानते हैं? प्राइमर पेंट हम लोग मार देंगे ना तो वो ऑक्सीजन से संपर्क तोड़ देगा और पेंट ज़्यादा देर तक लास्टिंग करेगा, इसलिए हम लोग प्राइमर मारते हैं। The stage can be lowered. Stage, stage माने समझो का होला? स्टेज माने होला एक पटरा। जैसे मान ला कि मचान बने नहीं सन ना ना सबसे अच्छा देख बाबू हम बताओ तनी सबसे अच्छा एग्जाम्पल, जब हम सबके बचपन में रहत नहीं सन तो इतना पटरा बनाए सन, हेंगी, हेंगी के नाम सुनले बड़ा सन। जब खेत जोताई होला, जोतैला के बाद ओकरा के हेंगावल जाला तो ओमे पटरा बनाए सन। पटरा में देखिए सन बाबू ऐसे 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 होला पटरवा, ध्यान से देखिए सन हम सही बनावत नहीं बाबू। और पटरवा में हिजिया रसरी बहान देनी सन, और रसरी बहान के हितरा में लगा देनी सन, और हेने सब बैल घींचला या ट्रैक्टर घींचला पर बैठ के खूब मजा काटनी सन, ठीक बा। तो इहे एहू जी का काम होला, इहे पटरवा पर लगा के और लगा के हमसे के चिपिंग पेंटिंग करेनी सन जहाज पर शिप के ओवर साइड में। The stage can be lower over side the shipping painting when the vessel is at anchor is good weather. तो बोल रहा है कि अगर पटरा लगा के जहाज पर काम करे के बाद तो कब करें? तो जब जहाज एंकर पर होई यानी जहाज खड़ा होई और गुड वेदर और मौसम बहुत अच्छा होके चाहिए, ई ना कि जहाज हिलत या और हम इसे क्या करत नहीं सन, पेंटिंग करत नहीं सन पटरा पर लटक के, गलत बात बा, ना करे के चाहिए। Number 94, the not use the end of the heaving line. हाँ देख ये तो याद रखिए सन बाबू, इधर हीविंग लाइन मंकी फिस्ट हो गई और इधर से लाइन होला, एकरा के घींच के फेंकल जाला, ठीक बा। तो ये जौन बॉलवा नियर होला नु, ई बॉलवा के कहल जाला end of the heaving line, एकरा के कहल जाला मंकी फिस्ट। चल बाबू ये क्या है, एकर नाम है rolling hitch. Secure a rope to spar, इसका यूज होता है secure to rope of spar. Number two, तो देखा था नहीं बाबू ये नंबर टू क्या है बाबू, तो ये है चिक, आदमी के गाल होला ना, तो ब्लॉक के भी क्या होता है, गाल होता है, तो ये हो गया बाबू चिक। बाबू देखो number nine, at the night port hand buoy. देखो अभी तक बता ना बाबू, port, port hand buoy red होता है और स्टार बोर्ड हैंड बॉय ग्रीन होता है। तो पोर्ट हैंड बॉय बोला था तो रेड यानी रेड लाइट। और ये बाबू कौन सा फ्लैग है बताओ तो बाबू ध्यान से, ये कौन सा फ्लैग है, देखो ये कौन सा फ्लैग है बाबू, ये बाबू एच फ्लैग है, ठीक है। I have a pilot on board, यानी हमारे जहाज पर क्या है, तो पायलट है। नंबर 99 का बात कर लें, स्प्रे पेंट की यूज फॉर, स्प्रे पेंट हम लोग यूज करते हैं कब, give a thick coating of paint नहीं, reach the increasing area no, cover large area. हम मान लो कि हमको पूरा इतना से इतना बड़ा पेंट करना है तो बरस लेके छोपड़ा नहीं ऐसे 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 करते रह जाम सन, वो स्प्रे पेंट लिया सन, बोतल में भर के अटरोंड स्प्रे करी धड़ा धड़ धड़ा धड़ धड़ा धड़ मारते रही। तो अगर बड़का एरिया के पेंट करना है तो क्या करेंगे, स्प्रे पेंट का यूज़ करेंगे। चलो बाबू अब नंबर सबसे लास्ट हम लोग पढ़ लेते हैं, inhalation of paint vapour is injury to health. बोल रहा है कि अगर हम लोग पेंट का जो भेपर होता है यानी पेंट से जो गैस निकलता है, अगर हम उसको सांस के माध्यम से अंदर ले लें तो क्या हो जाएगा, तो हम लोग का हेल्थ क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, इंजरी ऑफ हेल्थ, हम लोग का हेल्थ क्या होगा, ख़राब हो जाएगा। तो बाबू हमने आपको हंड्रेड तक करवा दिया। अब नेक्स्ट वीडियो में फिर हम आपको एक सौ एक से लेकर एक सौ पचास तक करवाएंगे। तो दोस्तों मेरा दूसरा चैनल का नाम है Ansari Gs Academy, तो उसको भी आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching this video, thank you everyone.